नमस्ते, हेलो एवरीवन। आज मैं आपके लिए ला रही हूँ एक खास व्रत की रेसिपी। जैसे कि Navratre आने वाले हैं तो नवरात्रों में सभी लोग व्रत रखते हैं और व्रत में अगर आप नई नई चीज़ें खाना चाहते हैं तो आपको ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। ये बहुत healthy है और इसमें कोई भी potato या हम इसको डीप फ्राई नहीं करने वाले हैं। ये बहुत कम तेल में ये Dahi Ke kebab बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। ये ऊपर से क्रिस्पी हैं और अंदर से एकदम मुंह में melt होते हैं, एकदम मुंह में घुल जाने वाले हैं। तो I hope आपको ये रेसिपी पसंद आए। आप सबका स्वागत है Tummy World में। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने लिया है करीब दो से ढाई कप हमारे पास ये दही है, yogurt है, Curd है। इसको हम एक कॉटन के कपड़े में ले लेंगे। आप यहाँ पे कोई भी कॉटन का कपड़ा यूज़ कर सकते हैं, जैसे हैंकी है या चुन्नी या कोई भी। इस तरीके से हमने यहाँ पे एक ड्रेनर लगाया हुआ है और उसके नीचे एक बाउल रखा हुआ है। इसमें हमने इसको आपको अच्छे से प्रेस करना है, या तो आप इसको कहीं पे किसी खूंटी पे किसी पे टांग सकते हैं जिससे कि ये पूरा जो Curd है इसका पानी निकल जाएगा दही का, या फिर आप इसके ऊपर कोई भी बाहरी कंटेनर रख सकते हैं, क्योंकि हमें जो ये दही है एकदम ये हमें ड्राई दही लाना है, जिसे हंग Curd बोलते हैं। हमें इसको हमें वैसा Curd करना है अपना इसको। तो इस तरीके से हमने ये चार से साढ़े चार घंटे के लिए कर दिया था और इसमें करीब इतना पानी ये निकल गया है दही का। आप ये चाहें तो ये पानी आटे में या किसी सब्ज़ी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं, इसको वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब जो हमारा दही है आप देखिए एकदम बिल्कुल तैयार है, एकदम सूखा दही हो गया है। ऐसे अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। यहाँ पे मैं करीब एक कप मैं एक कप करीब यहाँ पे मैं पनीर ऐड करने वाली हूँ। ये पनीर घर का बना हुआ है तो इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव या कोई भी आर्टिफिशियल इसमें कोई भी इंग्रेडिएंट नहीं है, तो ये घर का पनीर है। अब मैंने यहाँ पे करीब तीन चम्मच मैंने तीन बड़ी चम्मच kuttu का आटा मिलाया है। आप यहाँ पे समा के चावल को पीस कर उसका पाउडर भी मिला सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़ी चम्मच <clears throat> करीब इसमें सेंधा नमक लिया है और यहाँ पे मैं एक चौथाई चम्मच काली मिर्च डालूँगी और एक हरी मिर्च मैं यहाँ पे कटी हुई यहाँ पे ऐड करूँगी। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं या falhari खान या आप नॉर्मल खाना खाते हैं नॉर्मल व्रत में, तो आप यहाँ पे kuttu के आटे की जगह बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आप अपनी चॉइस की वेजीज सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं, जैसे ग्रेटेड कैरेट है या पत्ता गोभी है। अगर आप ये सब व्रत में खाते हैं या फिर ये नॉर्मल अगर आप खाना चाहते हैं तो इसमें प्याज भी मिला सकते हैं। तो इस तरीके से ये हम सब मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हमारा एक बैटर, ये कैसे थिक बैटर है वो तैयार हो गया है। मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच भुनी हुई मूँगफली के पीस ली थी और पाउडर बना के उसका यहाँ पे मैंने ऐड किया। इससे क्या होता है कि थोड़ा सा क्रंची टेस्ट आ जाता है। तो इस तरीके से अभी हमारा बिल्कुल बैटर तैयार हो गया है। तो बस अब हम अपने हाथों को तेल या घी जो भी आप व्रत में खाते हैं उसको, उससे अपने हाथों को ग्रीस कर लेंगे, दोनों हथेलियों के साइड लगा लेंगे और फिर हम इसके छोटे छोटे पेड़े या छोटी छोटी बॉल लेकर अपने दोनों हाथों के बीच में रखेंगे और इसको अच्छे से प्रेस करेंगे। तो यही होता है कि अगर जो दही है अगर उसमें ज़्यादा पानी रह जाएगा तो फिर आपको बनाने में वो थोड़ा मुश्किल होंगे, तो फिर आपको उसमें जैसे कूटू का आटा हमने ऐड किया आपको वो ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा, इसलिए उसको हंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप ज़्यादा कूटू का आटा ऐड कर देंगे या ज़्यादा कोई भी बाइंडिंग एजेंट इसमें ऐड करेंगे तो फिर अंदर वो उतना सॉफ्ट नहीं रहेगा। तो इसलिए हंग आप आराम से साढ़े चार से पाँच घंटे आप आराम से कर सकते हैं दही को। तो हम यहाँ पे दो तरीके बना सकते हैं, एक हमने ऐसे प्लेन बनाया है और एक हम यहाँ पे स्टफ़ करके भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे किशमिश और काजू लिए हुए हैं। अगर आप यहाँ पे गोला भी आप स्टफ़ कर सकते हैं, गोले का बुरादा जो होता है, या अगर आप ब्लैक पेपर काली मिर्च ऐड करना चाहते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये हमारा बिल्कुल तैयार हो गए हैं। हमको आपको अच्छे से दोनों हथेलियों की सहायता से इसको अच्छे से रोल करना है। और ये हम जो हमारा ये मिक्सचर है ये बहुत गाढ़ा बना है, तो ये बहुत सही है क्योंकि इसी तरीके से आप इजीली आप इसको हैंडल कर पाएंगे और आप इसके कटलेट्स बना पाएंगे। तो अगर आपको लग रहा है किसी वजह से नहीं बन पा रहे तो आप इसमें और बाइंडिंग जैसे कूटू का आटा इसमें मिला सकते हैं या साबूदाने का पाउडर या समा के चावल का पाउडर भी आप पीस कर इसमें मिला सकते हैं। हमने इसमें ऑलरेडी नमक ऐड कर दिया है तो आप इस मिक्सचर को उठा के नहीं रखिएगा। अगर आप इसको जैसे नमक डाल के रख दिया, आपने सोचा कि नहीं हम बाद में बना लेंगे, तो उससे क्या होगा कि इसमें पानी आ जाएगा क्योंकि हमने इसमें ऑलरेडी नमक ऐड कर चुके हैं। तो अगर जितनी देर अगर आप ज़्यादा रखेंगे तो फिर उतना ही दही में पानी आता जाएगा और आपके जो अच्छे से कटलेट्स हैं वो अच्छे से नहीं बन पाएंगे। तो बस इस तरीके से हम सारे कटलेट्स बना लेंगे। आप जैसे चाहें स्टफ़ करना चाहते हैं स्टफ़ या प्लेन करना चाहते हैं प्लेन। तो हमारे सारे कटलेट्स तैयार हो गए हैं।
तो यहाँ पे मैंने थोड़े से तिल लिए हैं। तिल को मैं जो हमारे ये कटलेट्स हैं मैं इनको कोट करूँगी तिल से। ये ऑप्शनल स्टेप है, अगर आप चाहें तो तिल से कोट कर सकते हैं या अगर आप नहीं चाहें तो उसको रहने दे सकते हैं। इससे क्या होता है कि ऊपर से थोड़ा सा और क्रंची टेस्ट आ जाता है, सिर्फ इसलिए मैं यहाँ पे ये कर रही हूँ। तो मैं आपको दोनों तरीके से दिखाऊँगी।
तो बस हमारे अब कटलेट्स तैयार हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, इसको मैंने तेल या घी जो भी आप व्रत में खाते हैं उससे ब्रश कर देंगे। जब ये पैन गर्म हो जाएगा तो हम अपने कटलेट्स को यहाँ पे प्लेस कर देंगे। यहाँ पे जो गैस रखनी है वो आपको मीडियम से लो ही रखनी है, इनको बहुत तेज़ गैस पे नहीं सेकने हैं। अगर आप इनको तेज़ गैस पे सेकेंगे तो ये ऊपर से एकदम जल जाएंगे और अंदर से अच्छे से नहीं सेकेंगे। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। आप ऊपर से थोड़ा सा और ब्रश कर सकते हैं तेल या घी से। फिर हम इनको अब टर्न कर देंगे। करीब दस, आठ से दस मिनट इनको एक बार सेकने में लग जाते हैं। तो अब आप इनको टर्न कर दीजिए। बस आपको कम गैस पे सेकने हैं, थोड़ा ये टाइम लगेगा, लेकिन जब ये बनकर तैयार होंगे तो आपको बहुत खाने में अच्छे लगेंगे, एकदम मुँह में एकदम घुल जाते हैं ये कटलेट और ये बहुत healthy भी हैं क्योंकि हमने इसमें पनीर और Curd यूज़ किया हुआ है तो ये काफ़ी लो कार्ब कटलेट्स भी हैं। तो बस इस तरीके से दोनों तरफ से आप इसको पलट के सेक सकते हैं और आप इसमें थोड़ा सा और कलर ब्राउन चाहते हैं तो आप इनको एक एक बार और पाँच पाँच मिनट के लिए हम दोनों साइड से कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब हम अपने कटलेट्स को पेपर पे निकाल लेंगे और अब आप यहाँ पे ग्रीन चटनी या yogurt जिसके साथ आप खाना चाहते हैं उसके साथ इसको सर्व कीजिए। ये चटनी जो है ये vrat की chutney है, इसकी रेसिपी मैंने अपने दूसरे वीडियोस में दी हुई है। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया हो।
तो ये कटलेट बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बने हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपना कमेंट्स और अपने फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मैं आपके लिए और भी बहुत सारी Navratri के फास्ट के लिए, vrat के लिए बहुत सारी healthy रेसिपीज़ लाने वाली हूँ। तो thank you for watching this.